जलोढ़ मिट्टी जलोढ़ मिट्टी को दोमट और कचार मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी को जलोढ़ मिट्टी भी कहते हैं। यह मिट्टी हमारे देश के समस्त उत्तरीय मैदान में पाई जाती है। प्रकृति से यहाँ एक उपजाऊ मिट्टी होती है। उत्तरी भारत में जो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, वह तीन मुख्य नदियों द्वारा लाई जाती है, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र। इसलिए हम समझ सकते हैं कि यह मिट्टी राजस्थान के उत्तरी भाग, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिमी बंगाल तथा असम के आधे भाग में पाई जाती है। भारतीय प्रायद्वीप के दक्षिणी भाग में पूर्वी तट पर पर भी जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। यह मिट्टी कृषि के लिए बहुत उपयोगी है। ये ये मिट्टी नदियों के द्वारा जमा किए गए तलछट से बनती है। यह खादर से भरपूर और बहुत उपजाऊ होती है। ये उत्तरी मैदानों, नर्मदा और तापी की निचली घाटियों और उत्तरी गुजरात में पाई जाती है। इसका हर साल नवीकरण होता है। चावल, गेहूं, गन्ना, जूट का तेल, बीज और दालें इस मिट्टी पर उगने वाली मुख्य फसलें हैं। काली मिट्टी काली मिट्टी में एक विशेषता यह है कि यह नमी को अधिक समय तक बनाए रखती है। इस मिट्टी को कपास की मिट्टी या रेगड़ मिट्टी भी कहते हैं। काली मिट्टी कपास की उपज के लिए महत्वपूर्ण है। यह मिट्टी लावा प्रदेश में पाई जाती है। इस प्रकार इस मिट्टी के क्षेत्र में गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश का पश्चिमी भाग और भाग और मैसूर का उत्तरी भाग भी आते हैं। ये मिट्टी ज्वालामुखी चट्टानों और लावा के प्रवाह से बनती है। ये दक्कन लावा मार्ग पर पर एकत्रित होती है, जिसे महाराष्ट्र महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के कुछ हिस्से शामिल हैं। इसमें चूना, मैग्नीशियम और लोहे जैसे खनिज तत्व तत्व पाए जाते हैं। इसमें पोटाशन पोटाश, नाइट्रोजन और जैविक पदार्थों की कमी पाई जाती है। ये कपास की खेती के लिए विशेष रूप से उपयुक्त मिट्टी है और इसलिए कभी कभी इसे काले कपास की मिट्टी कहा जाता है। इसमें गन्ना, गेहूं और मूंगफली भी पैदा होती है।
लाल मिट्टी, यह यह मिट्टी चट्टानों की कटी हुई मिट्टी है। यह मिट्टी अधिकतर दक्षिण भारत में मिलती है। लाल मिट्टी Red Soil के क्षेत्र महाराष्ट्र के दक्षिण-पूर्वी भाग में, मद्रास में, आंध्र आंध्र में, मैसूर में और मध्य प्रदेश की पूर्वी भाग में, उड़ीसा, झारखंड के छोटा नागपुर प्रदेश में और पश्चिमी बंगाल तक फैली हुई है। ये ये मिट्टी दक्कन पठार की प्राचीन मैटमार्फ़िक चट्टानों के अपक्षय से बनती है। इस मिट्टी की लालिमा इसमें मौजूद लौह तत्व की मात्रा के कारण होती है। जब यह मात्रा कम होती है तब इसका रंग पीले से भूरे रंग का होता है। ये मिट्टी लगभग पूरे तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, महाराष्ट्र और उड़ीसा के कुछ हिस्से में पाई जाती है। इस मिट्टी में गेहूं, चावल, बाजरा, ग्राम दालों, तिलहन और कपास की खेती की जाती है। लैटेराइट मिट्टी नंबर चार लैटेराइट मिट्टी लैटेराइट लैटेराइट मिट्टी के क्षेत्र दक्षिण प्रायद्वीप के दक्षिण पूर्वी पूर्व की ओर पतली पट्टी के रूप में मिलती है। इन मिट्टियों को पश्चिम बंगाल से असम तक देखा जा सकता है। इस मिट्टी का गठन गहन निक्षालन के कारण होता है तथा यह पहाड़ियों और उनकी चोटियों के समकक्षों पर अच्छी तरह से विकसित होती है। ये मिट्टी आमतौर पर केरल मिट्टी महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और असम के पहाड़ी इलाकों में पाई जाती है। इस मिट्टी में चाय, कॉफी, नारियल, सुगंधित अखरोट आदि उगाए जाते हैं। नंबर पाँच रेगिस्तानी मिट्टी। यह मिट्टी राजस्थान के थार प्रदेश में, पंजाब के दक्षिण भाग।